प्रिय principal, general teachers, special teachers, parents और Divyang students, board of school education Haryana की तरफ से कुछ गाइडलाइंस आई हैं जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ यहाँ पर। ये गाइडलाइंस हमारे दिव्यांग बच्चों के लिए हैं और जो बोर्ड की परीक्षा होने वाली है दसवीं और बारहवीं के लिए उसके रिगार्डिंग है। तो यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं मैं आप लोगों से शेयर करूँगा, प्लीज़ इनको ध्यान से सुनिएगा। और ये वाली जो शीट है मैं आपको वो भी ग्रुप में इसके साथ में शेयर करूँगा। तो सबसे पहली गाइडलाइन है कि सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी परीक्षाओं हेतु जो CWSN हमारे बच्चे हैं, दिव्यांग जो बच्चे हैं, उनकी आवश्यकता के दृष्टिगत बोर्ड परीक्षाओं के पाठ्य योजनाओं में दृष्टिहीन विद्यार्थियों को संगीत विषय को छोड़कर अन्य विषय जैसे ड्राइंग, गणित, विज्ञान और भी कुछ परीक्षाओं में छूट दी जा सकती है। तो पहला ये चीज़ है कि उनको क्या-क्या छूट दी जा सकती है। दूसरा चीज़ है कि मूक व वाणी बाधित, डिसलेक्सिया या फिर स्पास्टिक रोग से पीड़ित हमारे जो बच्चे हैं, है ना, जो इस कैटेगरी के हमारे बच्चे हैं, उनको अनिवार्य दो भाषाओं में से एक भाषा की छूट प्रदान की जाती है। तो आप प्लीज़ ये वाला पॉइंट भी ध्यान में रखिएगा कि जो हमारे बच्चे इन श्रेणी के हैं उनको दो भाषाओं में से एक भाषा की छूट दी जाती है। तीसरा पॉइंट यहाँ पर कहता है कि जो दृष्टि बाधित, बाधित हमारे परीक्षार्थी हैं, जो हमारे बच्चे हैं, उनकी ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए इन परीक्षार्थियों को पाठ्यक्रम में विशेष छूट बारे प्रावधान करते हुए दसवीं परीक्षा, दसवीं कक्षा की गणित व विज्ञान विषयों में अलग से प्रश्न पत्र तैयार करवाए जाते हैं व अन्य विषयों में डायग्राम, चित्र, ग्राफ की आवश्यकता वाले प्रश्न के विकल्प में दूसरा प्रश्न दिए जाने की सुविधा भी दी जाती है। मतलब इन बच्चों को अगर आपको ऑप्शन चाहिए तो वहाँ पर आपको दूसरा प्रश्न दिए जाने का ऑप्शन भी वहाँ पे आपके पास उपलब्ध है। तो ये वाला चीज़ जो हमारे बच्चे इन कैटेगरीज में आते हैं तो उन बच्चों के लिए, उन बच्चों के माँ बाप के लिए, उन बच्चों के Principals के लिए, जनरल टीचर्स और स्पेशल टीचर्स के लिए ये वाली कुछ गाइडलाइंस है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को समझनी चाहिए। अगली चीज़ पर चलते हैं, जो दृष्टिबाधित परीक्षार्थी हैं उनके परीक्षा पंजीकरण के समय मांग करने पर ब्रेल लिपि के में प्रश्न दिया जा सकता है और कंप्यूटर बड़े अक्षरों में प्रश्न पत्र की व्यवस्था की जा सकती है। देखिए ये वाला जो पॉइंट है, पॉइंट नंबर चार, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे जो बच्चे जिनका लो विजन है, जो बहुत अच्छे से नहीं देख पा रहे, उनके पास ये दो सुविधाएं हैं जिसकी आवश्यकता अनुसार उनको प्रयोजन कराया जा सकता है। तो प्लीज़ इसका भी ध्यान रखिएगा।
तो ऊपर वाले चार पॉइंट्स हम लोग अभी डिस्कस कर चुके थे, अब नीचे वाले तीन पॉइंट्स क्या हैं, एक बार फटाफट से वो भी देख लेते हैं। जो दिव्यांग परीक्षार्थी हेतु जिला हिसार, करनाल और गुड़गांव में स्थित तीन विशेष विद्यालयों के बच्चे, बच्चों के लिए उन्हीं के विद्यालयों में परीक्षा केंद्र स्थापित किए गए हैं। तो जो मेरे जो हमारे Principals, स्पेशल टीचर्स, पेरेंट्स इन तीन जिलों का हिस्से, इन तीन जिलों में आते हैं, तो उनके लिए आपके पास यहाँ पर स्पेशल परीक्षा केंद्र भी हैं। इसके अलावा अन्य परीक्षा केंद्र ऊपरी मंजिल पर होने पर असमर्थ दिव्यांग परीक्षार्थियों को भूतल पर बैठने की अलग से व्यवस्था दी जा सकती, की जाती है। देखिए, माँ बाप भी अच्छे से जानते हैं, टीचर्स भी अच्छे से जानते हैं वाली चीज़, Principals भी जानते हैं कि हमारे कुछ बच्चे ऊपर उनके लिए जाना फर्स्ट फ्लोर या सेकंड फ्लोर पे थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो इसीलिए ऐसे बच्चों के लिए बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन ने, हरियाणा ने ये सुविधा प्रदान करी है जो पाँचवें पॉइंट में हमने डिस्कस करी है। तो इसको भी हमारे टीचर्स, हमारे पेरेंट्स अवेल कर सकते हैं। अगला पॉइंट देखते हैं। सेकेंडरी, सीनियर सेकेंडरी परीक्षाओं के समय CWSN, हमारे जितने भी कैटेगरी के बच्चे हैं वाले ऐसे दिव्यांग परीक्षार्थी जो 40% या उससे अधिक दिव्यांग हैं, उन परीक्षार्थियों को बोर्ड परीक्षा के समय निःशुल्क लेखक की सुविधा प्रदान की जाती है। क्या मतलब हुआ, जो प्रिय हमारे माँ बाप भी ये वाली चीज़ को सुन रहे हैं, तो ऐसे जो बच्चे हैं जो 40% से ज़्यादा दिव्यांग हैं, उनको निःशुल्क कोई पैसा नहीं देना होगा और उनको एक लेखक की सुविधा प्रदान की जाती है। तो अगर आपके बच्चे को, जिन Principals को या टीचर्स को ये वाली चीज़ लगती है, अगर उन बच्चों को ऐसे लेखक की सुविधा चाहिए तो आप वो वाली सुविधा अवेल कर सकते हैं। ऐसे बच्चों को लेखक की सुविधा के साथ साथ परीक्षा में प्रति घंटा 20 मिनट का अतिरिक्त समय भी दिया जाता है। देखिए, सिक्स्थ पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हमारे जो दिव्यांग बच्चे हैं उनके लिए बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन हरियाणा ने बहुत अच्छी सुविधाएं प्रदान करी हैं और सिक्स्थ पॉइंट की बहुत अच्छी सुविधाएं हैं। एक तो 40% से ऊपर के बच्चे को, दिव्यांगता के ऊपर के बच्चे को एक निःशुल्क लेखक प्रदान किया जा रहा है। दूसरी चीज़, उनको प्रति घंटा 20 मिनट अतिरिक्त समय भी दिया जाता है। तो प्लीज़ ये वाली चीज़ें भी आप बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन से मांग कर सकते हैं, आप ये वाली चीज़ों के लिए अवेयर रहिए। सातवां पॉइंट देखते हैं। इसके अतिरिक्त विशेष विद्यालयों के अध्ययनरत CWSN के आर्थिक हित को ध्यान में रखते हुए इन विद्यालयों के सभी प्रकार के शुल्क जैसे परीक्षा पंजीकरण, संबद्धता, केंद्र स्थापना आदि में छूट प्रदान की जाती है। तो ये वाला पॉइंट हमारे Principals के लिए है, हमारे स्पेशल टीचर्स के लिए और हमारे टीचर्स के लिए कि ये वाली सुविधाएं आप लोग अवेल कर सकते हैं with the help of board of examination.
तो आप लोगों का सभी का धन्यवाद और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ये वाली सुविधाएँ अपने दिव्यांग बच्चों को प्रदान करेंगे और अपने और भी संबंधित क्षेत्रों के Principals, Teachers, Special Teachers, Parents और बच्चों को ये वाली चीज़ों के बारे में अवेयर करेंगे। धन्यवाद।